हेलो एवरीवन, द का हिंदी में क्या मतलब होता है आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे और इसका क्या प्रोनाउंसिएशन होता है, इसे हम कैसे सेंटेंस में यूज़ करते हैं, तो आज की वीडियो में हम यही सब जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इसका प्रोनाउंसिएशन होता है द। हिंदी में हम इसे क्या बोलते हैं? द। यदि हम इसका हिंदी में अर्थ निकालते हैं तो इसका अर्थ निकलता है वह, यह, वही, यही। तो इसका हिंदी में अर्थ निकलता है वह, यह, वही, यही। अब हम देखते हैं कि इसे सेंटेंस में किस तरीके से यूज किया जाता है। द को सेंटेंस में यूज करने से पहले आइए देख लेते हैं द जो है एक डेफिनेट आर्टिकल है। The is a definite article. It is use to represent the whole class of a noun. इसका यूज एक नाउन की होल क्लास को, सारी क्लास को रिप्रेजेंट यानी कि दर्शाने के लिए यूज किया जाता है। अब हम एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे कि यदि द का बीच में यूज़ किया जाता है या सेंटेंस के बाद में बिफोर नाउन किया जाता है तो वहाँ पर द का क्या सेंस होता है, और यदि इसका यूज सेंटेंस के स्टार्टिंग में before noun, it means noun से पहले किया जाता है, तब वहाँ पर द का यूज क्या होता है। तो first example is please close the door, कृपया उस दरवाजे को बंद कर दो। तो यहाँ पर जो द है इसका यूज है, इसका जो यूज है वो इस सेंस में है कि कृपया वह दरवाजा बंद कर दो, यानी कि इसका अर्थ यहाँ पर निकलता है यह, वह, यही, वही। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है the sun rises in the east, कि जो सूर्य है वह पूर्व दिशा में निकलता है। तो यहाँ पर इस द का यूज सन यानी कि जो नाउन है इस पर एम्फेसाइज करने के लिए किया गया है। तो अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि द का यूज किस किस सेंस में किया जाता है। तो ऐसे ही और नए नए वर्ड्स को सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए वर्ड्स के साथ।
If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.